ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं बिंदास बोल और आज के स्पेशल बिंदास में हम आपके सामने लाए हैं शाही इमाम का विषय, जिस विषय पर Bharat के किसी भी टीवी चैनल ने कभी भी मुंह नहीं खोला था, उस पर लगातार 9 दिन हमने पिछले बार सीरीज चलाई थी कि आखिर इतने सारे वारंट होने के बावजूद भी शाही इमाम पर कार्रवाई क्यों नहीं हुई। अब रामपाल बाबा अंदर हैं और उनके लिए 40,000 की फौज लगाई गई थी। शाही इमाम तो दिल्ली के राजधानी में, देश की राजधानी में बैठते हैं और उस कई ज्यादा गुनाह गुराते हैं और धर्म का राजनीतिक इस्तेमाल करते हैं। अब तो कोर्ट ने भी उनको गैरकानूनी तय किया है और जिस संस्था के मालिकाना हक के प्रॉपर्टी में बैठते हैं उन्होंने भी इनको गैरकानूनी कहा है। ऐसे में ओवैसी के बाद या ओवैसी के साथ रामपाल के बाद इसका नंबर कब, यह आज का विषय है। और आज हम ये एक पूछ रहे सवाल कि अगर देश लोकतांत्रिक है तो कोई इमाम शाही कैसे हो सकता है, और इस पर देश में बहस है। सरकार इस पर हस्तक्षेप करके जल्दी निर्णय करे, यह अपेक्षा देश की जनता चाहती है। हम अब कार्यक्रम को थोड़ा अलग दिशा में लेके जाते हुए, केवल बातें ना करते हुए कुछ आपको साक्ष्यों के साथ विजुअल्स दिखाते हैं। पहले हम आपको जामा मस्जिद का मैप दिखाते हैं कि जामा मस्जिद क्या है, कैसी है, जरा इसको देखिए। इसके साथ कुछ बातें सोहेल जी हमको बताएंगे।
देखिए, जामा मस्जिद का जो शुरुआत हम करते हैं, जब इमाम से बात हो रही तो शुरुआत से शुरू करते हैं।
हाँ,
जामा मस्जिद का ये मैप है जिसमें एक नंबर गेट, जिस तरह भी आपने बताया कि आम आदमी के आने के लिए, वैसे तो अब तीनों गेटों से आ सकते हैं, लेकिन इसके चारों तरफ आपको जामा मस्जिद का जो बीच का एक हिस्सा है, उसके अलावा जो चारों तरफ आपको पार्क और ये सब कुछ नज़र आ रहा है, इसमें सबसे पहले मैं जाना चाहूँगा गेट नंबर 7, जिसमें लिखा हुआ इमाम रेजिडेंस आपको नज़र आ रहा होगा।
हम्म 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 हाँ हाँ,
ये एक guest house government of India ने बना के दिया था, वीपी सिंह
बल्कि मस्जिद के बाद सबसे बड़ी जगह उस पे है।
जी।
हम्म
ये एक गेस्ट हाउस था, गवर्नमेंट गेस्ट हाउस है जो डीडीए ने बनाया था और डीडीए ने बना के वीपी सिंह साहब के टाइम में ये दिया था कि जो जामा मस्जिद में आने वाले बाहर से, जो हिंदुस्तान या हिंदुस्तान से बाहर से आने वाले ज़ायरीन हैं, उसमें इनके रहने का इंतज़ाम किया जाए, क्योंकि इमाम अहमद बुखारी के वालिद और इमाम अहमद बुखारी जामा मस्जिद के इमाम थे और उनके बहुत ज़्यादा करीबियों में थे, तो उसकी चाबी इमाम साहब को दे दी गई।
हम्म हम्म
3 दिन बाद ये हुआ कि गेस्ट हाउस के अंदर आज तक एक गेस्ट तो आया नहीं, लेकिन इमाम साहब अपने पूरे परिवार के साथ उस गेस्ट हाउस में गेस्ट के नहीं मालिक की हैसियत से रह रहे हैं।
हम्म हम्म
इसके बराबर में एक लेडीज़ पार्क जनाना शौचालय होता था, जिसको उस वक्त में बनाया बंद कर दिया गया था, लेकिन उस पर भी इन्होंने बाद में कब्जा कर लिया
हम्म लेडीज के शौचालय पे भी कब्जा कर लिया।
जी।
हम्म
और उस शौचालय में, क्योंकि पार्क में जो लोग आते थे, जो जामा मस्जिद की सराउंडिंग में जो चारों तरफ दिखाई दे रहा है, ये डीडीए का सारा लैंड है।
हम्म
उस शौचालय को इन्होंने तोड़ दिया, कुछ महीने तो ताला लगा रहा, उसके बाद उसको तोड़ दिया।
हम्म
और मेरी जानकारी से, मैं बिल्कुल पक्का नहीं कहता, लेकिन मुझे इतनी जानकारी मिली है कि उस लेडीज शौचालय के अंदर अपनी व अपनी फैमिली के लिए अंडरग्राउंड स्विमिंग पूल बनाया गया।
हम्म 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 अच्छा, स्विमिंग पूल बनाया गया।
उसके बराबर जी, और वो भी अंडरग्राउंड, क्योंकि अगर घर की औरतें या खुद स्विमिंग पूल में होंगे तो ऊपर से जो जामा मस्जिद से जो लोग हैं अगर वो देखें नहीं तो वो अंडरग्राउंड उस बाथरूम को तोड़ के बना दिया गया।
हम्म हम्म हम्म
उसके बराबर में एक और दिखाई दे रहा है, ये सरकारी
ये शायद दुनिया की किसी मस्जिद में नहीं होगा।
किसी मस्जिद में नहीं है।
और ये जहां से आए वहां तो पता नहीं कब कब नहाते थे।
नहीं, ये अगर वहाँ जहाँ से ये आए हैं या वहाँ या पूरी दुनिया की मस्जिदों के लिए मैं आपको बता दूं, आपकी जानकारी के लिए, मस्जिद में एक कमरा ज़रूर होता है, इमाम का होता है, उसको हुजरा कहते हैं।
हम्म
और वो इतना बड़ा कमरा होता है कि वो उसमें सिर्फ लेट जाएं, बैठ जाएं, अब आराम से बैठ के खाना खा लें और अब खाली वक्त में नमाज पढ़ लें या कुरान की तलावत कर लें। लेकिन उस मस्जिद में फैमिली नहीं रह सकती। क्यों नहीं रह सकती? अगर बीवी के साथ रहेंगे, जो दुनियावी जो सारे काम मियाँ और बीवी और बच्चों के साथ होते हैं वो सब होगा, वो मस्जिद में मनाई।
ये तो खानदानी रह रहे हैं यहाँ।
ये खानदान के खानदान यही रह रहा है। मैं वही बताना चाहता हूँ, जो बराबर में डिस्पेंसरी जो एक ब्लॉक दिखाई दे रहा है, वो कॉरपोरेशन ने एक डिस्पेंसरी बनाई थी।
हम्म हम्म
उस डिस्पेंसरी को में जो वहाँ जामा मस्जिद के चारों तरफ बहुत सारे बेचारे जो बैगर्स होते हैं या भिखारी होते हैं वो रहते थे, कुछ के कोढ़ थी, कुछ को और बीमारियाँ थी, तो उसके लिए बनाई थी कि ये लोग आके यहाँ इलाज कराएं।
हम्म हम्म
कुछ महीनों वो चली, उसके बाद इन्होंने ये कहा कि यहाँ कुछ नहीं होगा, ये सब जो आपने स्मैकियों के और जो चरसियों के अड्डे बना दिए उनका इलाज हो रहा है, इसको बंद करो। डॉक्टरों को धमकाया और भगा दिया, डॉक्टर भाग गए।
हम्म ये धमकी देने के लिए फेमस है।
जी, धमकी दी, भगा, डॉक्टर भाग गए।
हम्म
2 महीने 3 महीने वो बंद रहा। जब वो गेस्ट हॉस्पिटल बंद हो गया, कुछ दिन बाद इनके जो इनसे छोटे भाई हैं हसन बुखारी साहब, वो अपनी फैमिली के साथ आए और उस गेस्ट हाउस का ताला तोड़ के उसमें बैठ गए। आज उनकी फैमिली वहाँ काबिज है, कब्जा कर रखा है, उसी फैमिली में रहते हैं, वहीं रहते हैं।
हम्म हम्म
और दूसरा विजुअल, आप उसी नक्शे को अगर आप वापस लेके जाएंगे तो एक गेट नंबर 4 के बराबर में एक कॉन्फ्रेंस हॉल डीडीए ने बना के दिया।
हम्म हम्म
उस डीडीए को ने जो है जब बना के दिया, वीपी सिंह के ही टाइम में वो भी बना।
हम्म
ये इसलिए बना के दिया कि इस कॉन्फ्रेंस हॉल में अगर मुसलमानों के कुछ मुतालबे हैं या इमाम साहब के साथ, क्योंकि इमाम साहब उस वक्त अब्दुल्ला बुखारी एक नेता के रूप में उभरना शुरू हुए थे, तो ये हुआ कि अपने इस कॉन्फ्रेंस हॉल के अंदर आप अहमद जो इमाम साहब हैं उनके साथ बैठ के मुसलमान अपनी जो भी बात ख्याल जो है वो उनके आगे रख सकते हैं।
हम्म बात कर सकते हैं। हम्म
ये दिया गया। इस पे आज जो याह्या बुखारी साहब हैं उनकी फैमिली पिछले कम से कम कोई 15 साल से काबिज है, उसमें वो रह रही है।
हम्म हम्म हम्म
मतलब मैं मोटी मोटी बात ये बताना चाहता हूँ कि ये जामा मस्जिद के जो चारों तरफ जो ये पार्क है,
बिल्कुल, ये नक्शा को बदल दिया है। हम आपको एक विजुअल दिखाते हैं जिसमें हाईकोर्ट के बोर्ड की क्या स्थिति है दिखाते हैं, देखिए।
हाई कोर्ट बोर्ड लगा हुआ है ना वहां पर।
जी, हाई कोर्ट का बोर्ड मीना बाजार में नीचे लगा हुआ है। मीना बाजार में नीचे हाई कोर्ट ने, वो भी मैं आपको बता देता हूं कि ये 2004 में ये पिटीशन डाली थी।
इसमें क्या लिखा है?
इसमें ये लिखा हुआ है, इस बोर्ड के ऊपर ये लिखा हुआ है कि यहाँ फेरी लगाना, दुकान लगाना, किसी भी तरह का कारोबार करना गैर कानूनी है। अगर कोई ऐसा करेगा तो उसके खिलाफ कौन सा एक्ट है इसके अंदर लिखा हुआ, 162 है या कुछ है, उस एक्ट के अंदर इसके खिलाफ जो है कार्रवाई की जाएगी। इसमें पार्किंग तक लिखा हुआ है कि पार्किंग करना भी इसमें मनाही है।
और ये विजुअली जो वहां पर शॉप है, मतलब ये बोर्ड लगा है कि यहाँ पर कुछ किया नहीं जा सकता।
ये वो बोर्ड लगा हुआ। और ये नहीं, मैं उससे पहले आपको ये बताना चाहता हूँ ये बोर्ड किस लिए लगा। ये बोर्ड इसलिए लगा कि ऑनरेबल हाई कोर्ट ने जामा मस्जिद को की सफाई के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से ये कहा कि इनको शिफ्ट कर दिया जाए इन दुकानों को। और यहाँ लगभग 300 350 दुकानदार थे जो तहबाजारी करते थे, दुकान सुबह लगाते थे, शाम को ले जाते थे। इमाम साहब ने अपनी हठधर्मी और दादागिरी से 300 350 दुकानों की जगह लगभग 2361 दुकानें,
2361।
जी 2361 दुकानें गोगलपुरी, मंगोलपुरी और दिल्ली के दूसरे वो एरिए जिसकी प्रॉपर्टी का आज जो वैल्यू है वो करोड़ों में, अरबों में ही, खरबों में है। 2361 दुकानें जो है अलॉट की गई और अलॉट करने के बाद ये सब कुछ साफ कर दिया गया बाजार। जब ये बाजार साफ कर दिया गया और दुकानें वहाँ अलॉट कर दी गई तो मजबूरी ये हुई कि मेरी अगर 4 औलादें थी तो मैंने 4 औलादों के, मैंने एक मेरे नाम से दुकान थी, 4 औलादें, मेरा एक 15 साल का बच्चा है उसकी भी दुकान थी, जो 8 साल का बच्चा है उसको भी दुकान मिल गई, जो 9 साल का बच्चा है उसको भी दुकान मिल गई। तो उन जगहों का और उन मार्केटों का ये हाल है कि आज की तारीख में वो मार्केट 5% आबाद है, 95% वो मार्केट बंद पड़ी हुई है।
सवाल उसका नहीं है, सवाल इस चीज का है आखिर ये सब कैसे हो रहा है और क्यों कर रहा है।
शर्मा जी वही मैं आपको, मैं मेरी बात
जो आपने बताया उसके हिसाब से एक बात तो बहुत साफ है, पॉलिटिशियन, राजनीतिक, चाहे वो किसी भी पार्टी के क्यों ना हो, उन्होंने इनको पाला पोसा और पाल पोस करके वोटों के खाते
जी नहीं, मैं वही पॉलिटिशियन में वही आ रहा हूँ। जी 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 बिल्कुल बिल्कुल।
बड़ा किया
मैं
ये सारे घिनौने और इलीगल कानून, यानी कानून को तोड़ते हुए कानून के विरुद्ध में लोगों ने इन सब चीजों को समर्थन किया।
शर्मा जी, मैं आपकी बात को एक आप ये और बताना चाहूंगा
मेरे को याद है संजय गांधी, मैं एक बात कहना चाहूंगा, संजय गांधी, इस बात को मैं अप्रिशिएट करता हूं, अकेला वो बंदा था जिसने उस समय स्पष्ट रूप से सारे कचरे को साफ किया था जामा मस्जिद के चारों ओर। बुखारी जी को कहा था आप इंडिया छोड़ के चले जाइए अगर आप अभी भी ये गैरकानूनी काम करेंगे तो, उसने रोक दिया था सारा के सारा।
जी।
उसके बाद फिर किसने, किस किस पॉलिटिशियनों ने इनको सपोर्ट नहीं किया।
नहीं, मैं वही शर्मा जी आपकी बात को आगे बढ़ता हुआ कहना चाहूंगा,
बीपी सिंह का नाम आपने लिया, बीपी सिंह का नाम आपने अभी लिया, इसके अलावा मोरारजी भाई का नाम आपने बताया, इसके बाद Congress रही
मोरारजी भाई, Congress
नहीं, करीब करीब
और
सबने,
सबने, करीब करीब सबने।
अब भाजपा, बीच में अटल बिहारी वाजपेयी जी भी आए थे, उन्होंने तो हज की यात्रा चालू कराई है सिर्फ वोटों के खातिर। आखिर ये सब क्यों, कब तक आप सेटिस्फेक्शन देते रहेंगे, कब तक वोटों के खातिर ये सब गंदगी करवाते रहेंगे, कब तक इस तरह से अनर्गल गैर कानूनी कार्यों को बढ़ावा देते रहेंगे, संरक्षण देते रहेंगे, आखिर कब तक?
बिल्कुल हम आपको, हाँ
मैं एक वाक्य कह दूं, शर्मा जी ने काफी जोश से राजनीतिज्ञों के बारे में कहा है और भारतीय जनता पार्टी को भी इसमें लपेटा है, तो मैं केवल एक वाक्य कहना चाहूंगी।
हाँ
अगर भारतीय जनता पार्टी से ये बुखारी साहब खौफ नहीं खा रहे होते तो हमारे प्रधानमंत्री को अपने ये जो फंक्शन में जरूर आमंत्रित करते।
खौफ खाने का सवाल नहीं है मैडम, ये खौफ
उनको नहीं बुलाने का मतलब ही यह है, वो जानते हैं कि ये जो एनडीए की सरकार है सच्चाई के साथ खड़ी
नहीं, मोदी को इस नहीं, उस
सवाल खौफ खाने का नहीं है,
होगी, Narendra Modi जी सच्चाई के साथ खड़े
कतार में शर्मा
सवाल
होंगे।
जी,
खौफ खाने का नहीं है। जब हमारा संविधान केवल स्वतंत्रता देता है, किसी भी धार्मिक व्यक्ति को किसी प्रकार की सहायता देने को नहीं कहता, तो फिर आपके ही एक प्राइम
नहीं नहीं, आपने अभी नहीं, मैं आपकी बात से बिल्कुल सहमत हूं। मैं आपके इस बात का जवाब दे रही हूं कि आपने भारतीय जनता पार्टी को भी
मिनिस्टर ने इनको सहायता देने का क्यों
चलिए
अपने
खुला ऐलान किया?
इस प्रधानमंत्री ने नहीं दिया है तो कहेंगे ना।
घेरे में लेकर आए हैं, इसलिए मैं कह रही हूँ कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री को बुलाया
तो किया तो इसी पार्टी
हाँ बिल्कुल
है, हिंदुस्तान के
के प्रधानमंत्री ने
बिल्कुल
प्रधानमंत्री को नहीं बुलाया है, इसका
ना।
बिल्कुल। चलिए मैं एक विजुअल आपको दिखाता हूं, अगला विजुअल देखते हैं।
अर्थ ही यही है।
मैं पहले एक बात कहना चाहूंगा अनिता जी के लिए, जो अभी आपने बात कही बहुत अच्छी बात कही।
हाँ
मैं तो एक बात जानना चाहता हूं, आपके ही चैनल के माध्यम से पूरे हिंदुस्तान से पूछना चाहता हूं। आप वकील हैं, मेरी बहन जो है ये बहुत बड़ी पॉलिटिशियन है, BJP की प्रवक्ता है। अगर अपने बेटे की या अपने बच्चे की किसी की शादी करेंगे तो सबसे पहला नहीं होता आप किसको देंगी?
जो
जाहिर है जो Politics के अंदर आपके साथ आपके कंधे से कंधा मिला के चल रहे हैं
करीबी होंगे, बिल्कुल
नहीं नहीं, वो हो सकता है, नहीं नहीं एक मिनट, वो
उनको देंगे, या वकील साहब? वकील साहब मेरी एक मिनट पहले
नहीं, बहुत अच्छी बात आप
हो सकता है।
मेरी बात सुन लीजिए वकील
इस बात के ऊपर
कह रहे हैं,
साहब, सुन लीजिए।
आप दोनों ने बात
मैं नहीं मैं
चलिए चलिए,
कही है,
आपकी बात सुन रहा था, मेरी सुन
उस पे हम चर्चा
एक
लीजिए।
कर चुके हैं।
व्यक्ति का ये व्यक्तिगत है,
नहीं
नहीं
मैं
व्यक्तिगत नहीं है,
नहीं
उसको सामाजिक नहीं ले
नहीं नहीं नहीं
सोहेल जी, हम इस पे
जा रहा हूं,
व्यक्तिगत नहीं है
चर्चा कर चुके हैं।
नहीं नहीं
उसको आप
ये तो।
नहीं
सामाजिक में मत लीजिए।
नहीं,
नहीं, इसमें चर्चा नहीं।
बुखारी साहब तो
लास्ट टाइम ये चर्चा
सुदर्शन जी देखिए
व्यक्तिगत कैसे हो सकते हैं जब धर्मगुरु
देखिए,
होता क्या है, नहीं धर्मगुरु की बात ही नहीं है।
बने बैठे हुए हैं। बिल्कुल
नहीं ये
हम उनको ना धर्मगुरु
आदमी का एक आदमी का एक
हाँ,
मानते हैं।
अपना
नहीं नहीं नहीं,
ये
एक मयार होता
आप दो,
एक तो ये धर्मगुरु नहीं है,
है, एक स्टैंडर्ड होता है।
नहीं नहीं, आप दो स्टैंड नहीं ले सकते।
एक तो ये धर्मगुरु नहीं है।
एक मिनट, एक मिनट, आप दो स्टैंड नहीं ले सकते।
हाँ
अगर आप उनको शाही इमाम मानते हैं तो आपको ऑब्जेक्शन सही है कि उन्होंने प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया को
हाँ,
नहीं, मैं शाही तो मानता
क्यों नहीं इन्वाइट किया। पर
नहीं,
ही नहीं, मैं सिर्फ इमाम मानता हूं।
अगर आप उसको शाही इमाम नहीं मानते, नहीं सुनिए, मैं इस बारे में बहुत साफ कहूंगा, कानूनी रूप से अगर वो व्यक्ति व्यक्तिगत अपने परिवार में कुछ भी कर रहा हो, वो जिसको चाहे बुलाए जिसको चाहे ना बुलाए, एक
शाही तो वर्ड लग ही नहीं सकता है।
मैं बात उसकी नहीं करता,
पॉलिटिकल फ्रंट में उसने ये किया।
पाकिस्तान वालों
मैं उसकी बात करता
लेकिन
को बुलाए,
नहीं। मैं ये कह रहा हूं, देखिए मेरी एक बात
सवाल इस बात का है,
हाँ
सुनिए शर्मा जी, मैं एक बात आपसे कहना चाहता हूं। मेरा कहने का, आपने मेरी बात पूरी सुनी नहीं। देखिए एक आदमी अपने दोस्तों को बुलाता है सबसे पहले, मुझे पाकिस्तान को छोड़ दीजिए, पाकिस्तान का भी तो मामला बीच में आएगा, अपने दोस्तों को तो बुला नहीं रहे।
पाकिस्तान को बुलाता है।
किस हैसियत से वो इमाम थे, दुनिया के इमामों को बुलाते, उसके बाद पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को दावत देते, अमेरिका के दावत को देते, वो आते या नहीं आते सबको छोड़ दिया, पाकिस्तान के प्राइम
देखिए, अगर उनका ये व्यक्तिगत, अगर
चलिए चलिए, अब
मिनिस्टर को बुला रहे हैं।
ये उनका व्यक्तिगत कार्यस्थल है,
हम नहीं, मैं
नहीं कार्यस्थल है पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर हिंदुस्तान में, उनके
व्यक्तिगत कार्यक्रम है,
शर्मा जी
वीजा लेकर आएगा क्या?
अगर उनका ये व्यक्ति, देखिए,
वीजा तो हिंदुस्तान से लेगा।
हम निमंत्रण विषय पे ज्यादा बात नहीं करते।
अगर वो उसका व्यक्तिगत कार्यक्रम है तो उसके लिए आप कुछ नहीं कह सकते।
चलिए, हम निमंत्रण विषय पे पहले बहस कर चुके हैं।
कानूनी रूप से आपको देखना होगा ये बात।
शर्मा जी व्यक्तिगत कार्यक्रम उनका आज कोर्ट ने माना है।
एक मिनट सोहेल सोहेल जी, सोहेल जी, एक मिनट एक मिनट, आप इस विषय पर देखिए, आपके
कोर्ट ने आज माना, इससे पहले ये व्यक्तिगत नहीं था, ये हिंदुस्तान का कार्यक्रम था।
हिंदुस्तान का कार्यक्रम नहीं था,
पास एक्सक्लूसिव चीजें हैं
वो तो यही मानते हैं, वो तो यही मानते हैं
माने वो उनके मानने से क्या हुआ,
सोहेल जी, आप उन चीजों को दिखाइए ना जो एक्सक्लूसिव है।
जी।
ये चीजें सारे चैनलों पे
वो व्यक्तिगत कार्यक्रम है।
जी मैंने और जी जी वो फोटो, जी फोटो भी है
चर्चा हो चुकी है, उसमें हमको कोई रुचि नहीं है। हम चाहते हैं कि वो चीजें बताए जो आपको दूसरे चैनलों ने बताने नहीं दी, बोलने नहीं दी, वो बात आप यहाँ बोलिए, उसके लिए हम आपको खुली छूट देते हैं।
जी जी।
अगले कुछ वीडियो दिखाते हैं।
नहीं, जो दुकानों का फोटो है वो दुकानों ये है।
अच्छा, ये आपके ऊपर हुए हमले।
ये तो हमले हैं मेरे ऊपर, तो जो हमला हुआ वो तो मैं 26 कंप्लेंट्स कर चुका हूं उनके खिलाफ, जिसमें से 12 से ज़्यादा मुकदमे दर्ज हैं। और वकील साहब यहाँ बैठे हैं, 354 बी आप बहुत अच्छी तरह समझते हैं, मैं खुल के कोई बात करना नहीं चाहूँगा क्योंकि मेरे घर की बच्ची है, मेरी अपनी बेटी है, एक लौती बेटी है मेरी। 354 बी का एक नहीं दो बार उसके साथ कोशिश की गई, मुकदमा दर्ज है, लेकिन कहीं से कहीं तक कुछ कार्रवाई नहीं होती। एक आदमी को वक्त रहते मेरी बच्ची ने पकड़ लिया, उस बच्चे जो लड़का था जिसको पकड़ा गया उसको पुलिस को बुला के उसके हैंडओवर कर दिया गया। दो लड़के भागने में कामयाब हो गए। जो दो लड़के जो पकड़ा गया वो लड़का जामा मस्जिद के गेट नंबर 1 से मात्र 15 मीटर की दूरी पर रहता था, लेकिन पुलिस ने दो लोगों को भगा दिया कि जी वो तो जमात में गए हुए हैं, दिल्ली पुलिस का मामला था, उन्होंने कहा जमात में गए हुए हैं ये लोग और आ नहीं सकते। लगभग 2.5 महीने बाद जिस लड़के को पकड़ा गया था उसकी जमानत हुई, उसके जमानत के 8 दिन बाद दोनों लड़के पेश हो गए कोर्ट में और 3 दिन बाद उनको भी जमानत दे दी गई। आज तक शर्मनाक चीज इस तरह की है कि मुझको कोर्ट में इस तरह मारा।
ये बहुत शर्मनाक चीज है, ये इतनी शर्मनाक चीज है, इस शर्मनाक चीज नहीं, इस शर्मनाक चीज के लिए मैं स्पष्ट रूप से कहना चाहूँगा, आज भी महिलाओं के साथ अत्याचार हो रहे हैं, होते हैं ना।
बिल्कुल, चलिए हम थोड़ा थोड़ा विषय पे रहते हैं, हम विषय पे
दिल्ली पुलिस और कोर्ट
जी
रहते हैं।
केवल उन, नहीं रुकिए, इमाम पे ही बात कर, नहीं एक मिनट प्लीज पूरी बात करने दीजिए।
इमाम इमाम विषय इमाम, दिल्ली पुलिस बाद में। हाँ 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 हाँ,
आप यहाँ पे we are not mouthpiece of your studio, let us see.
नहीं नहीं, इसके लिए हमने आपको बुलाया नहीं माउथ पीस के लिए।
नहीं एक मिनट सुनिए, एक मिनट रुकिए, पूरी बात करने दीजिए।
हाँ हाँ
दिल्ली पुलिस और कोर्ट केवल उन्हीं महिलाओं के बारे में बात करने को तैयार होती है और उन्हीं को सपोर्ट करती है जिनका कहीं पॉलिटिकल हंगामा मच चुका होता है।
हाँ,
जी
लेकिन जो सामान्य व्यक्ति हैं, जैसे कि माननीय बंदे के बहन के साथ हुआ या बच्ची के साथ में हुआ, पुलिस कोई संज्ञान लेने को तैयार नहीं होगी।
बिल्कुल बिल्कुल नहीं होती,
ऐसा ही एक और यहाँ पे आज के टाइम में ब्लैकमेलिंग जो लड़कियां हो रही हैं उनके बारे में पुलिस कहती है कि ये तो झूठा किस्सा है।
बिल्कुल सोहेल जी,
ऐसी पोजीशन में ये पॉलिटिकल जो प्रोटेक्शन हो रहा है ये कैसे रोका जाए, ये भी एक राज्य की जिम्मेदारी है।
वो बिल्कुल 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 हम उस पर अलग से कार्यक्रम करेंगे। हम आज शाही इमाम समय कम बचा है, समय
सवाल कार्यक्रम अलग से नहीं करेंगे, सवाल इस बात का जवाब दीजिए, 354 बी के ऊपर, 354 के ऊपर पुलिस ने आज तक जामा मस्जिद के इमाम के ऊपर एक्शन क्यों नहीं किया?
बिल्कुल क्यों नहीं किया, ये इसका सवाल है आज।
उसको कौन पॉलिटिकल प्रोटेक्शन दे रहा है? Congress ने दिया तो क्या BJP भी दे रही है? आखिर क्यों नहीं? क्यों आप सवाल को टालते हैं इस बात को आज?
बिल्कुल, चलिए आज उनका यहाँ प्रतिनिधि कोई नहीं है, मैं थोड़ा कार्यक्रम का समय कम बचा इसलिए सोहेल जी मैं आपको कहना चाहूंगा कि कम समय में आप बाकी विषयों को समेट लीजिए, जिससे कि हम शाही इमाम का असली रूप लोगों के सामने बता सकें।
क्यों BJP के प्रतिनिधि बैठे हैं ना? आप शाही इमाम क्यों बोलते हैं? इमाम बोलिए, how can you say him Shahi Imam?
बिल्कुल, ये मैं शब्द वापस लेता हूं क्योंकि मैं ही कह रहा हूं कि इमाम शाही कैसे हो सकता है जब देश में लोकतंत्र है।
वापस <laughs>
हाँ
जी, ये और फोटो देखिए, जब ये 2361 दुकानें शिफ्ट कर दी गई तो ये साफ हो गया। लेकिन उन दुकानदारों को मैं फोटो आपसे गुजारिश करूंगा कि वो फोटो जो है मार्केट की दिखाएं।
जरा फोटो दिखाइए अगले। हाँ
ये दुकानें वहां दोबारा लगनी शुरू हो गई और वो ये वही लोग थे जो 300 350 जो बेचारे वहां ओरिजिनल थे। लेकिन अब जब ये दुकानें लगनी शुरू हुई तो इनको 300 रुपये से लेके अलग अलग जगहों की जो अलग अलग वैल्यू थी उसके हिसाब से किसी से 300 और किसी से 400, किसी से 200, 350 दुकानें लगती थी, जिसका लगभग लगभग मेरे हिसाब से जो मैंने मोटा मोटा एक हिसाब लगाया, 200 रुपये के हिसाब से भी आप मान के चलें 300 400 भूल जाएं तो 4 लाख रुपए रोज की इनकम यहाँ से हो रही थी जो उगाई हो रही थी।
आपने कंप्लेंट की है?
बिल्कुल मैंने कंप्लेंट की, मैंने कंप्लेंट किस किस को की आप सुन लीजिए पहले पूरी बात।
क्यों नहीं एक्शन हुआ उसके ऊपर आज तक?
कितना बढ़िया एक्शन हुआ है वो भी आप सुनेंगे तो आप हैरत रह जाएंगे। आपके मैं चैनल के माध्यम से बताना चाहता हूं, कंप्लेंट दिखाई जाए जरा सा, कंप्लेंट जो मैंने कंप्लेंट दी है,
नहीं, मैं जानता हूं कुछ एक्शन नहीं हुआ होगा, मुझे मालूम है, मैं जानता हूं कोई एक्शन नहीं हुआ होगा,
अच्छा, जरा कंप्लेन की कॉपी दिखाते हैं।
एक कंप्लेंट की कॉपी दिखाई जाए।
कोई पॉलिटिशियन इसके ऊपर एक्शन नहीं लेगा इनके अगेंस्ट में, ये मैं जानता हूं, कुछ नहीं हुआ हुआ, I know that.
ये कंप्लेंट है जिसमें मैंने कमिश्नर साहब को खुद जाके कंप्लेंट दी। मैंने इसी कंप्लेंट के अंदर जो ऊपर मोहर लगी हुई है commissioner special CP law and order को दी। ये कंप्लेंट मैंने एसडीएम दरियागंज को दी, ये कंप्लेंट मैंने डीएम दरियागंज को दी, ये कंप्लेंट मैंने मेयर को दी, ये कंप्लेंट मैंने एसएचओ को दी, ये कंप्लेंट मैंने एसीपी दरियागंज को दी। हर उस आदमी को मैंने कंप्लेंट दी, लेकिन उसके बावजूद ये चलता रहा। और 1.5 महीने के रोज के फोटो मेरे पास मौजूद हैं अखबार की डेट के साथ कि ये बाजार वहां चल रहा था।
अफसोस, यही कंप्लेंट किसी Hindu लीडर के विरुद्ध में होता तो आज वो बंदा आसाराम बापू की तरह जेल में बंद होता।
अफसोस की बात, जी जी मेरी बात, मैं शर्मा जी मेरी बात जरा सा पूरी होने दीजिए, मेरी पूरी होने दीजिए। मैं वही बात आपसे कहना चाहता हूं शर्मा जी, जो बोर्ड का जो क्लिप आपने दिखाया था जरा मैं उसको दोबारा चाहूंगा, जो बोर्ड हाई कोर्ट का बोर्ड लगा हुआ है, आप हैरत इस बात का करेंगे, ये शख्स वहां नाजायज उगाई तो कर ही रहा था, इस बोर्ड के नीचे आपको ये एक रस्सी दिखाई दे रही है। इनकी हिम्मत देखिए, हिंदुस्तान की इतनी बड़ी अदालत ने ये बोर्ड लगाया है कि यहाँ बाजार नहीं लग सकता, यहाँ तय बाजारी नहीं हो सकती, यहाँ फेरी नहीं लग सकती। इसी बोर्ड पे रस्सी बांध के दुकान लगा के इस बोर्ड के नीचे दुकानदारी करी जा रही है और बेची जा रही है।
कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट क्यों नहीं फाइल किया?
इसको क्या फाइल करूं मुझे बताइए आप, मैं किस किस चीज को फाइल करूं, मैं किस इसलिए
कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट फाइल कीजिए, it's a very serious case. मैं आपको सपोर्ट करूंगा, I will take your case,
चलिए शर्मा जी
Sharma ji मैं बिल्कुल आपको सारे
file it contempt of
आपको,
proof देता हूं।
court in Supreme Court directly.
हाँ
और ये सुन लीजिए, जिस दिन ये दस्तारबंदी का ऐलान हुआ, अहमद बुखारी ने ये सब लोग जिनको मैं ये कंप्लेंट देकर आया हूं, मेरे पास पूरे तथ्य मौजूद हैं, फोटोओं के साथ देकर आया हूं। मैंने जब इनको कहा तो इन्होंने नहीं सुना, 1.5 महीने 2 महीने तक दुकानें लगती रहीं। लेकिन एक दिन अहमद बुखारी ने कहा कि मैं अपने बेटे की दस्तारबंदी चाहता हूं, करूंगा, और ये एरिया मुझे पूरी तरह साफ चाहिए। जुम्मे की नमाज में उन्होंने ऐलान किया, शाम को 6 बजे एसीपी दरियागंज पूरी फोर्स के साथ आए। जिस आदमी का दुकान का सामान कौन सा दुकानदार उठा के ले गया, किसका दुकान का सामान कहां गया, डंडे के जोर पे आधे घंटे के अंदर वो एरिया साफ करा दिया गया और 29 तारीख तक तो साफ रहेगा।
जब तक उनके बेटे की दस्तारबंदी पूरी नहीं हो जाती। जैसे ही बात हो जाएगी तो 4 लाख रुपए बहुत बड़ी इनकम होती है रोज की, ये दोबारा लग जाएगा।
उसके बाद हफ्ता वसूली शुरू।
और मैंने अपनी कंप्लेंट में साफ साफ लिखा है कि ये वायलेशन सिर्फ इमाम नहीं कर रहा, इसमें पुलिस को भी पैसा जा रहा है, इसमें कॉर्पोरेशन को भी पैसा जा रहा है। और जो पैसा, ये मैंने अपनी कंप्लेंट में लिख के दिया, ये मैंने लिख के दिया।
दिल्ली हाई कोर्ट में फाइल कीजिए ना। नहीं, दिल्ली हाई कोर्ट में कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट फाइल कीजिए, बाकायदा पुलिस ऑफिसरों के नाम लिखिए और पॉलिटिशियन के नाम दीजिए जो कि इनको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, और इनके अगेंस्ट में कीजिए contempt of court, they will be prosecuted.
Sharma ji, मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूं, सुन लीजिए। जब मुझ पे 23 बार मेरी कंप्लेंट हुई और 23 बार कंप्लेंट होने के बाद मैंने जो है 8 या 10 मुकदमे हुए, मेरी बच्ची के साथ भी सब कुछ ही होता रहा। तो मजबूरी में मेरे घर के बाहर आग भी लगा दी गई, बाहर से पेट्रोल छिड़क के आग लगा दी गई, एसिड से हमला किया कई बार। हर चीज़ के फोटोग्राफ मेरे पास मौजूद है, मेरे पास कंप्लेंट मौजूद है जो मैं प्राइम मिनिस्टर और होम राष्ट्रपति तक को देकर आया हूँ अपनी सिक्योरिटी के लिए। उसके बाद मैं शर्मा जी 2 मिनट, उसके बाद मैं हाई कोर्ट में गया, अपनी सारी परेशानी उनके आगे रखी।
मैं मैडम से रिक्वेस्ट करूंगा,
उन्होंने कहा कि ठीक है आपको पीएसओ चाहिए, मैं उनका बिल्कुल मुझे पीएसओ नहीं चाहिए। अगर मैं आज की तारीख में किसी के पत्थर मार रहा हूं और वो आदमी आके मुझे काटता है तो मुझे काट ले, मुझे कोई परेशानी क्योंकि पत्थर मैंने मारा है। लेकिन सुन लीजिए, नहीं मैं मेरी Sharma ji, नहीं Sharma ji मैं बात कर रहा हूं मैं, लेकिन मुझे मेरी फैमिली और मेरे बच्चों का कोई कसूर नहीं है, उनके लिए प्रोटेक्शन दे दीजिए।
नहीं सवाल उसका नहीं है, it's not your personal now.
ऑनरेबल हाई कोर्ट ने कहा कि 24 आवर एक gunman outside the house of petitioner बैठेगा, 6 महीने तक, लगभग 6 ऑर्डर के 6 महीने बाद तक बैठता रहा।
हम्म
आज से 2 महीने पहले, 2.5 महीने पहले एक वारदात दोबारा होती है, उसके बाद उसके बैठने के बावजूद भी मेरे यहाँ एसिड हमला हुआ, 2 बार पथरा हुआ।
हम्म
2.5 महीने पहले मेरे घर के ऊपर लगभग 30 से ज़्यादा जो ट्यूबलाइट है, बड़ी 2 फुट की जो ट्यूबलाइट होती है, उसके साथ हमला हुआ। मेरी बच्ची घर में अकेली थी, मैं और मेरी मिसेज घर में थे नहीं। इसने फ़ौरन 100 नंबर पे कॉल किया और मुझे फ़ोन किया, मैं भाग कर आया। तो जब उन्होंने उसको उठाया तो कहा लगभग 30 ट्यूबलाइटें यहाँ थोड़ी फोड़ी गई हैं। मैंने कहा इसका मुझे कंप्लेंट लिख दीजिए, मुझे अहमद बुखारी एंड ब्रदर्स के सिवा मेरा आज तक किसी से झगड़ा नहीं, मैं कारोबारी आदमी हूँ, बिजनेसमैन हूँ, मेरा कोई ज़मीन का, जायदाद का, पैसे का, किसी तरह का और मैंने किसी के खिलाफ कंप्लेंट नहीं कही, किसी की कंप्लेंट मेरे खिलाफ नहीं, मुझे सिर्फ उन पर शक है। तो उन्होंने कहा आप ऐसा कीजिए, ये लिखिए कि हमें अननोन लोगों पर है। मैंने कहा बिल्कुल नहीं, आज मैं आपकी बात नहीं मानूंगा, मैं यही कहूंगा कि मुझे शक और सिर्फ शक इन 4 भाइयों पे, आप इनको ग्रीन सिग्नल दे दें।
हम्म
उन्होंने मेरी जिद पे वो तो कर दिया, लेकिन दूसरे दिन सुबह जो high court, honourable high court के ऑर्डर से जो पुलिस वाला मेरे घर पे आता था, उस पुलिस वाले की एंट्री नहीं हुई, जो घर के बाहर आके बैठता था।
हम्म
मैंने दोपहर में जो उस वक्त के SHO थे, जो काम SHO का काम देख रहे थे, OP Meena, उनको टेलीफोन करके कहा कि OP Meena साहब मेरे यहाँ नहीं आता, कोई बात नहीं, बाहर कहीं टहल रहा होगा, आ जाएगा। शाम को OP Meena साहब अपने साथ एक IPS अफसर को लेके आए मेरे घर पे, और उसने आते ही कहा कि ये सब कुछ जो आप कर रहे हैं और ये दिखा रहे हैं, ये सारे प्रूफ मुझे दिखाइए सारी, मुझे ऐसा लगता है, उन्होंने कहा कि वो आपको सिर्फ डराने के लिए कर रहे हैं, जान से मारने का उनको आपको कोई मतलब नहीं है, वो सिर्फ आपको डराने के लिए कर रहे हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म
और पुलिस वाला आपका कहाँ बैठता है? मैंने कहा ये सामने बैठता है। और आज वो आए, कहा बिल्कुल नहीं आएगा। क्यों आएगा?
हाई कोर्ट ने यह कहा है, उन आईपीएस अफसर और ओपी मीना ने यह कहा कि हाई कोर्ट का ऑर्डर है outside the house of the petitioner police वाला बैठेगा। 2 किलोमीटर इधर भी आउटसाइड the house है और 2 किलोमीटर इधर भी आउटसाइड the house है, और वो आदमी वहीं बैठेगा।
वाह। <laughs> क्या डेफिनेशन है।
मेरे पास सारे प्रूफ मौजूद हैं, मेरे घर की कम से कम 1.5 महीने की मेरे फोटोग्राफ मौजूद हैं, दिन की रात की, बाकायदा अखबार के साथ, कि मेरे पास कोई पुलिस वाला नहीं आता। पूरी गर्मी वो पुलिस वाला मेरे घर से तकरीबन 200 मीटर की दूरी पे एक एटीएम का मशीन लगी हुई है एक बैंक की, वो उसमें सोता है। दिन में मेरे घर से तकरीबन 150 मीटर दूर मेन रोड के ऊपर बैठता है, एक तखत पड़ा हुआ है उस पर बैठता है। मुझको बिल्कुल हाई कोर्ट के ऑर्डर के बाद भी छोड़ दिया गया। जब मैंने कंप्लेंट, उसकी भी कंप्लेंट मैंने कमिश्नर साहब से लेके जितने टोटल लोग हैं उनको लगाई। मैंने ऑनरेबल जो लॉ एंड ऑर्डर के जो स्पेशल सीपी हैं दीपक मिश्रा जी, उनको जाके सब सारी बात बताई, तो उन्होंने अपने टेलीफोन से जो हमारे उस वक्त इस वक्त जो अभी भी डीसीपी बैठे हैं आलोक कुमार जी, उनको टेलीफोन करा और कहा कि मैं सुहेल साहब को भेज रहा हूं, कम से कम इस आदमी को ये तो महसूस मत होने दीजिए कि हम सब लोग इमाम के हाथों बिके हुए हैं। ये उनकी वर्डिंग थे, जो मैं उनकी वर्डिंग को सलाम करता हूं। और उन्होंने मुझे एक चिट लिख के दी, जो मुझे आज भी चिट मेरे पास मौजूद है, प्लीज लिसन this person. मैं गया, मैंने उनको सारी बात बताई। आलोक कुमार जी ने कहा कि मैं आपकी बात को बिल्कुल सुनूंगा। मैंने कहा ये सारी चीजें हैं, मैंने दिया है और आपने मेरा जो ये ऑर्डर भी लगा हुआ है ऑनरेबल हाई कोर्ट का, तो उन्होंने कहा कोई बात नहीं, मैं देखूंगा। 2 दिन बाद फिर मीना साहब आते हैं और वो एसीपी साहब आते हैं, उन्होंने कहा आप कोर्ट जाइए और कोर्ट से ये लिखवा के लेकर आइए दोबारा कि आपके दरवाजे से कितने फीट दूर, कितने सेंटीमीटर इधर, कितने सेंटीमीटर इधर, कौन सा पॉइंट है जहां खड़ा होगा आदमी।
शर्मा जी, ऐसा कैसे होता है? मतलब कोर्ट के ऑर्डर का इस तरीके से अर्थ निकाला जाता है
कोर्ट का ऑर्डर का कोई भी व्यक्ति गलत मतलब अगर लेता है तो आपको तुरंत कोर्ट के पास जाना चाहिए था, एप्लीकेशन लेकर।
शर्मा जी, ऑनरेबल हाई कोर्ट में जाना इतना आसान काम नहीं है। मैं एक कारोबारी आदमी हूं, मैं इमाम से अपनी पर्सनल लड़ाई नहीं लड़ रहा, मैं कारोबारी,
माफ़ कीजिए, नहीं माफ़ कीजिए, आप चाहे पर्सनल लड़ाई लड़ रहे हो चाहे सामाजिक लड़ाई लड़ रहे हो,
मैं हर बात के
प्रोसीजर के ऊपर।
जब कोई भी प्रक्रिया आती है, हाई कोर्ट का ऑर्डर था, आपको तुरंत एप्लीकेशन दोबारा हाई कोर्ट में लगा के बोलना चाहिए था।
लिए अगर हाई कोर्ट जाऊंगा मैं बिल्कुल लगाऊंगा, मैं बिल्कुल लगाऊंगा एप्लीकेशन।
चलिए, कुछ और आपके पास जो तथ्य है।
आप हाई कोर्ट पे जाने के बजाय आप दूसरों के पास दौड़ते रहे। और ये वाकई में आपकी सारी बात सुनने के बाद एक बात बहुत स्पष्ट लग रही है मेरे को, आज नहीं कहना चाहिए, मुझे कहना चाहिए कि शायद अगर संजय गांधी जिंदा होते तो ये पोजीशन हम लोगों को आज नहीं देखनी पड़ती। वो एक व्यक्ति बहुत स्पष्ट था,
<laughs> चलिए, आप जो नहीं है उसके बारे में क्या
शर्मा
वो अकेला है, नहीं शाही इमाम की बात कर रहा हूं मैं, उस अकेले व्यक्ति ने शाही इमाम को उस समय तोड़ के रख दिया था, इसके सारे गैर कानूनी कामों को खत्म कर दिया था।
कहें? बिल्कुल, एक फतवा,
लेकिन आज कोई भी व्यक्ति इस शाही इमाम को, जिसको आप शाही इमाम कह रहे हैं, मिस्टर बुखारी को, उसके द्वारा किए जा रहे गलत कामों को रोकने के लिए कोई बोलने को तैयार नहीं है, चाहे वो प्रशासन में हो, चाहे वो शासन में हो, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस तक में हो।
बिल्कुल।
जी, आज तक वो जो सिक्योरिटी का मामला है, आज तक वो सिपाही मेरे यहाँ दोबारा नहीं
आखिर क्यों? हाई कोर्ट एक ऑर्डर करेगा, हाई कोर्ट
चलिए, हम अगला
आया है।
एक ऑर्डर कर सकता है।
विषय लेते हैं सिक्योरिटी के आगे, टाइम कम बचा है।
और ये देखिए कि मैंने इनकी जितनी कमियां थी,
अब अब आपने जो धार्मिक मुद्दा उठाया था उसको जरा दिखाए।
जी, मैंने इसके बाद मैंने जो RTI में वक्फ बोर्ड में लगा रहा था,
और अगर ये नहीं रोके गए ना तो ये स्थिति पूरे देश में फैल जाएगी और कोई नहीं रोक पाएगा।
पुलिस पूरे देश में क्या फैल जाएगी। मैं आपके चैनल से एक बात, बहुत कड़वी बात है, मैंने अभी बीच में इससे पहले जो ओवैसी का प्रोग्राम चल रहा था उसमें कही थी और मैंने कहा भी था मेरे खिलाफ फतवा निकालना है निकाल दीजिए। आज की तारीख के अंदर हिंदुस्तान का मुसलमान और जो लोग हैं, मैं दावे से इस बात को कहता हूँ, मेरा कारोबार हिंदुस्तान से बाहर है, आधा दुनिया मैंने देख रखी है, जितने ऐश से, जितनी ताकत से और जितनी मर्दानगी से हिंदुस्तान में मुसलमान रह रहा है, मैं डंके की चोट पे कहता हूं, अगर वो अमेरिका के अंदर तो छोड़ दीजिए, इस तरह बांग्लादेश में रह के दिखाए तो जिंदगी भर गुलामी कर लूंगा उसकी मैं।
मेरे ख्याल से हिंदुस्तान में कोई मुसलमान है ही नहीं।
हिंदुस्तान में इसलिए नहीं होता कि हिंदुस्तान में सिर्फ इस बात से डरा जाता है।
मेरे ख्याल से तो हिंदुस्तान में, माफ कीजिए, मेरे ख्याल से, मेरे विचार से तो हिंदुस्तान में कोई मुसलमान है ही नहीं, एक आध दो बुखारी जैसे लोगों के अलावा।
नहीं बुखार
बाकी सारे वो Hindu हैं जो कि मुस्लिम धर्म को मान रहे हैं, जिनके पुरखों को काट करके फेंका गया, ये वो Hindu हैं।
जी, मैं देखिए, मैं आपसे मैं जी नहीं देखिए, मैं आजकल टीवी पे देख रहा हूं आसाराम बापू और ये जो
मेरे हिसाब से मुसलमान है ही नहीं, ये
चलिए
दूसरे एक
मुस्लिम धर्म को मानने
इसके
साहब थे
वाले,
बाद एक
जय
मुस्लिम धर्म को मानने वाले Hindu हैं।
मिनट जरा, 3-2 मिनट बचे सोहेल जी, आप कुछ फतवे के बारे में बताना चाहते हैं।
हाँ जी, उसके बाद मैंने उनकी सारी जो नाजायज
मैडम को भी तो बोलने
एक लास्ट में उनको सत्ताधारी उनको लास्ट में बुलवाएंगे।
मकान की और जो मैंने नक्शा दिखाया था, जो मैं नक्शे के हिसाब से बता रहा हूँ, जो मैंने नक्शा बताया था और नक्शे के हिसाब से मैंने सारी बातें लिख के दिल्ली के जी, दिल्ली के सारे मदरसों में भेजा।
हाँ आपको 1 मिनट में खत्म करना है। फतवे वाली बात बताइए जो आपने नमाज वाली बोली थी, क्योंकि वो बहुत बड़ी सेंटिमेंट की बात है।
जी जी जी, देखिए, उस मैंने जो जामा मस्जिद का जो नक्शे के बारे में सब कुछ दिखाया, कैसे वहाँ ये रह रहे हैं नाजायज़ तौर पे, कैसे सब कुछ इनकी फैमिली, इनके परिवार, इनके भाई की फैमिली रह रही है। मैंने दिल्ली के बहुत बड़े मदरसे के अंदर, जिनका अपना एक मुसलमानों के अंदर बहुत नाम है, उसमें भेजा और भेजने के बाद ये सारे सवालात जो आपको आप फतवा देखेंगे, मैंने उर्दू में लिख के जो है भेजा और उस सवाल के सामने वाले पेज पे उन्होंने मुझे जवाब लिख के भेजा।
हम्म
और उसमें सबसे नीचे मैं आपको चाहूँगा, इस फतवे के नीचे सबसे नीचे जो है ये तीन मुफ्तियों के साइन है, जो एक मुफ्ती के नहीं तीन मुफ्तियों के साइन है।
हम्म हम्म
जिस फतवे में मैंने इनसे पूछा था कि क्या जामा मस्जिद के इमाम का यहाँ रहना जायज़ है या नाजायज़ है, वो यहाँ सरकारी इजाज़त के बगैर कब्जा करके रह रहे हैं, वो जायज़ है या नाजायज़ है, इनकी नमाज जायज़ है या नाजायज़ है, ये सारी बातें पूछी थी।
हम्म
जिनका मैं आपको बता देता हूँ जो उन्होंने जवाब आया था, वो जवाब ये था जो उर्दू में लिखा है, इस तरफ जो लेफ्ट साइड पे जो पेपर है, ये सवाल है जो आप इस वक्त दिखा रहे हैं, बराबर वाले पेज के ऊपर मुफ्ती जो तीनों मुफ्ती कराम हैं उनका जवाब है। ये उसमें लिखा है, इस हाल में जिस जगह पर लिखी हुई इमाम साहब लिखी हुई जगह पर इमाम साहब बगैर सरकारी इजाज़त के रह रहे हैं तो उनके लिए इस जगह पर रहना नाजायज़ है और इनकी इमामत हराम है और ऐसे इमाम की को इमाम इमामत के लायक नहीं है,
हम्म हम्म
ये कहा गया था, ये कहा गया है। उसके बाद उन्होंने कहा अगर हुकूमत इजाज़त दे दे तो उनके लिए लिखी जगह में रहना जायज़ होगा और इमामत भी जायज़ होगी, लेकिन जिस जगह पे वो रह रहे हैं आज वहाँ जायज़ होगी। अगर हुकूमत और उनकी हुकूमत सरकार की तरफ से इजाज़त मिलने से पहले जो नमाजें इनको इन्होंने पढ़ाई हैं, जो इनको जिस वक्त इनकी नमाज हराम थी उसके पीछे पढ़ने वालों की नमाजें तो मानी जाएंगी, मगर इनका गुनाह इमाम के सर होगा। बिना बिना इजाजत मकान में रहने का अजाब और भी इमाम साहब के सर पे होगा।
हम्म
उसके बाद इस फतवे में सबसे नीचे आपको 3 लाइनें, मैं जरा सा कहूंगा जूम करके दिखा दे, और थोड़ा सा नीचे ये 3 लाइनें जो है, आखिर की 3 लाइनें साइन से ऊपर और मोहर से ऊपर, इस साइड पे, इसी दूसरे पेज पर ही ये 3, नहीं बेटा, ये जो है ये अरबी में लिखी हुई है, जो मैंने मुनी मुफ्ती साहब के पास जाके कहा कि ये मुझे अरबी का जो है ये समझ में नहीं आया, उर्दू का तो ऊपर का समझ में आ गया, तो उन्होंने उसमें लिखा कि ये जो इसका मतलब है वो ये है, खुल्लम खुल्ला सब कुछ जानते हुए अगर इमाम साहब सब कर रहे हैं तो इनकी इमामत मकरू हराम है, इसलिए कि गुनाह करने वाला दीन के मामले की इज्जत नहीं करता।
हम्म हम्म हाँ ठीक है, ठीक, हाँ हाँ ठीक है, आप बताइए, आप बताइए, आप बताइए। हाँ हम्म
ऐसे व्यक्ति को इमामत के लिए आगे बढ़ाने में इस व्यक्ति की तो इज्जत होती है, जबकि लोगों पर उनके दीन के मामले में इज्जत ना करने के बिना पर इनकी शरई तौहीन करनी जरूरी है। तौहीन मतलब जो है बेइज्जती।
हम्म
मैंने उसमें मुफ्ती साहब से कहा कि तौहीन का मतलब तो बेइज्जती हो गया, तो क्या उनकी बेइज्जती की जाए या उनकी मुखालफत की जाए?
हम्म
तो मुफ्ती साहब का यह कहना था मुखालफत तौहीन के अंदर बहुत छोटा लफ्ज है, दीन के Isalam के कानून के हिसाब से तौहीन का मतलब आप उनको गाली मत दो, उनके थप्पड़ मत मारो, लेकिन उनके सामने खड़े हो गए, मुंह पे खड़े हो गए, ये तो कहो कि आप ये गैर कानूनी काम कर रहे हैं, आपकी नमाज हराम है, आप बिना सरकारी जगह पे कब्जा करके रह रहे हैं, और आप जब ये रह रहे हैं तो ये आपने कैसे कर दिया?
हम्म बिल्कुल बिल्कुल। चलिए चलिए, अभी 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 समय की कमी है, लेकिन सत्ता की तरफ से अनिला सिंह जी हमारे पास है।
नहीं, मैं एक सेकंड और चाहूंगा।
हाँ
जो फतवा आज अहमद बुखारी पे ये लागू होता है, वही फतवा उनके साहबजादे पे भी लागू होता है। उनकी नमाज, उनके पीछे भी नमाज पढ़नी मकरूह है, क्योंकि वो भी उसी सरकारी जगह में सरकार की बिना मर्जी के कब्जा करके रह रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, मतलब जामा मस्जिद में इसका मतलब नहीं नहीं तो इसका मतलब है कि जामा मस्जिद में जो भी नमाज पढ़ा जाएगा इनके बेटे के पीछे, वो अल्लाह तक नहीं पहुंचेगा।
अगर नायब इमाम बनते हैं तो उनकी नमाज भी हराम है, नहीं पहुंचेगी उनकी, जब उनका जो है उसकी नमाज पढ़ने वालों की नमाज मकरूह है।
ये फतवा कह रहा है, हम नहीं कह रहे, और ये फतवा इनके पास है और मुहर के साथ है। एक अंतिम सवाल आपको 10 सेकंड में जवाब देना है अनिला जी, क्या आपके पहले की सरकारों ने नहीं किया लेकिन आपकी सरकार करेगी?
देखिए, देश का कानून और संविधान जो सर्वोपरि है, उससे जो दो दो हाथ करेगा तो उसका वही नतीजा होगा जो हमारा कानून कहता है, और सरकार जो है वही करेगी जो कानून कहता है।
हम्म हम्म चलिए, हम आशा करते हैं कि ऐसा होगा।
मैं अनिला जी की बात से एक बात का पूछना चाहूंगा।
हम
आज से पहले बहुत कुछ होता रहा है इमाम साहब के साथ। एक मैं बिल्कुल कहते हुए मुझे शर्म नहीं आ रही, अगर अहमद बुखारी की जगह कोई और शर्मा जी या सुरेश जी या कोई और आदमी होता, वो ये काम कर रहा होता, तो क्या मुल्क की जेल से बाहर होता?
नहीं, आशाराम बापू तो इसके एग्जाम्पल है,
सिर्फ अब ये
<laughs>
आशाराम बापू इसके एग्जाम्पल है।
जो राम, मैं इनको जानता नहीं, जो रामपाल जी हैं, मुझे ये नहीं
बिल्कुल, कई कई और लोग हैं कई।
लेकिन
पता कि उन्होंने गुनाह क्या किया।
चलिए, हम आज के विषय के लिए यहाँ पर रुकते हैं।
मैं मैडम के लिए thanks मैं कहना चाहूंगा, एक मिनट, मैडम के लिए मैं thanks कहना चाहूंगा, इन्होंने जो कहा बहुत अच्छा कहा है।
हमने एक विषय, चलिए
लेकिन मुझे को एक विश्वास है, ये जो भी एक्शन होगा विद इन अ मंथ और with in a short time में होगा, ऐसा नहीं हो कि 5 साल बाद हो।
बिल्कुल, हम आशा तो यही करते हैं क्योंकि मोदी सत्ता में बैठे हैं तो उनसे अपेक्षा देश यही रखता है। इमाम ने बहुत ही ऐसे गैर कानूनी काम किए जिसके लिए एक एपिसोड या एक घंटे का कार्यक्रम छोटा है। हमारे पास इमाम को लेकर तमाम प्रकार के वो फोटो, वो प्रूफ, वो साक्ष्य, वो कागजात है जिसको आगे भी हम आपके सामने लेकर आते रहेंगे। फिलहाल आज के लिए तीनों अतिथियों का मैं आभारी हूँ कि आपने टाइम निकाला और यहाँ पर आए, और आप दर्शकों का भी आभारी हूँ। इस कार्यक्रम को आप कभी भी देखने के लिए हमारे YouTube channel Sudarshan news पर लॉगिन कर सकते हैं। इस कार्यक्रम का पुनः प्रसारण भी आप चैनल पर देख सकते हैं। आज के लिए इतना ही। जय हिंद।